नमस्कार दोस्तों, maitri boutique में स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आपके भी इस तरह से शोल्डर यानी कि कंधे गिरते होंगे ब्लाउज़ में या कुर्तियों में, बहुत ही आम समस्या है, लेकिन इसका हम एक बहुत ही अच्छा तरीका आज लेकर आए हैं जिसमें चार तरीके आपको बताए जाएंगे। इनको अप्लाई करके आपकी यह प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो इस वीडियो को दोस्तों बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखना, कुछ भी मिस आप मत करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो ये होने वाला है। दोस्तों जो हमारी सबसे पहली समस्या है वो है गले को लेकर। गले में ऐसी कौन सी गलतियां हम करते हैं। देखिए यहाँ पर जो आप ये पट्टी लगाते हैं, या तो आप पेस्टिंग का इस्तेमाल करिए, ये जो पट्टी आप लगाते हैं ना, ये ऊपर की तरफ खिंचाव देती है, पूरी पट्टी आपकी ऊपर की तरफ खिंचाव देती है जब आप लगाते हो इसको, क्योंकि ये हल्की है गले को देखते हुए। तो इस पूरे पोर्शन में आप पेस्टिंग का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर पेस्टिंग का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी ये टिकी रहेगी। इसके साथ ही अगर आपको पेस्टिंग नहीं लगानी है, ये पट्टी ही लगानी है, तो इस पट्टी को आप ऊपर की बजाय थोड़ा सा नीचे की तरफ खींचते हुए तब लगाएं। इससे क्या होगा कि जो पट्टी का खिंचाव है वो नीचे की तरफ बना रहेगा, इससे ये हमारे शोल्डर के साथ एकदम से जमी रहेगी। तो इस तरह से नीचे की तरफ खींच करके इसको आप लगाइएगा। छोटी सी बात है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। हर कोई आपको इतनी छोटी और गहराई से बातें नहीं बताता, तो प्लीज़ इन चीज़ों को एक नोट कर लीजिए। इसके साथ ही जो हमारी सेकंड प्रॉब्लम आती है वो होती है हमारे बस्ट पॉइंट को लेकर के। दोस्तों जो हम नॉर्मल बस्ट पॉइंट आप जब भी मेजर करें तो जो भी आपका बस्ट पॉइंट है, बस्ट पॉइंट यहाँ ऊपर शोल्डर से नीकर यहाँ तक मेजर होता है। तो यहाँ पर आप जितना भी आता है उसको बस्ट पॉइंट बोलते हैं नीचे। तो इसको आपको पॉइंट टू फाइव कम ले लेना है, जितना आपका मेजरमेंट में आया है उससे दो पॉइंट आपको इसको कम ले लेना है। इससे भी आपका काफ़ी फ़र्क पड़ेगा, वो आप जब यूज़ करेंगे इन चीज़ों को तब आपको पता चलेगा। थर्ड ये है कि जो ये हमारा आर्म होल वाला एरिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान दीजिए। और इसके साथ ही जो आगे बाजू वाला एरिया है, इसको आपको टाइट नहीं रखना है। अगर ये टाइट रहेगा तो ये, ये यहाँ से जो ऊपर वाले हिस्से को नीचे की तरफ खींचने लगेगा। इसलिए जितना आपका कस्टमर बोले उससे दो पॉइंट लूज रखिए बाजू को आगे से। देखिए इस तरह से अगर यहाँ से टाइट हो जाएगी तो ऊपर वाला पोर्शन ढीला हो जाएगा शोल्डर वाला, और ऑटोमेटिकली नीचे की तरफ गिरने लगेगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो बाजू को बहुत ज़्यादा टाइट आपको नहीं रखना है, नॉर्मल रखना है। और साथ ही आर्म होल को भी आपको बहुत ही टाइट ऐसे नहीं रखना है कि वो बिल्कुल फंसा हुआ रहे, हल्का सा लूज़ रखना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको एक बार अप्लाई कर लेंगे तो ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ ही दोस्तों जो फोर्थ पॉइंट है हमारा, वो है हमारी गले की कटिंग को लेकर के। देखिए आपको गला सिर्फ दो से सवा दो इंच चौड़ा रखना है ऊपर से, अगर आप डीप नेक बना रहे हैं तो। इस तरह से ऊपर से गले की चौड़ाई कम रखनी है। और मान लीजिए लंबाई आप ज़्यादा रख रहे हैं, डीप नेक है तो दस इंच मान लीजिए आपने रखा है, तो यहाँ से अब आप सिर्फ चार इंच तक भी रख सकते हैं। यानी कि जो चौड़ाई आपको लेनी है तो नीचे से लीजिए, ऊपर से आपको इसको ब्रॉड नहीं करना है। ऊपर से आप इसको ब्रॉड करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो शोल्डर होंगे वो गिरने लगेंगे। यहाँ से आप शेप डाल सकते हैं। तो इस तरह से शेप आप बनाएं किसी भी नेक में, बैक नेक में। इससे जो ऊपर वाला शोल्डर वाला पोर्शन है वो अच्छे से रहेगा चौड़ा और ये यहाँ से गिरेगा नहीं, और आपके गले की शेप भी अच्छे से आएगी और ऊपर शोल्डर के पास से आपकी जो फिटिंग है वो भी अच्छे से आएगी। दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पर ज़रूर नोट कीजिए, ये जो ये शोल्डर ज्वाइन करते हैं तो इस तरह से सीधी लाइन लगा देते हैं सिलाई में, लेकिन यहाँ अंदर से आपको दो पॉइंट डाउन कर देना है। इस तरह से डाउन कर देंगे तो जो हमारा झुकाव होगा सिलाई का वो हमारे गले की तरफ होगा। इससे ये जो झुकाव होगा ये हमारे कंधे में एक तरह से फंस जाएगा यहीं पर, तो ये बिल्कुल जो नीचे उतरने वाली प्रॉब्लम है ना वो नहीं होगी आपको। तो सिलाई को इस तरह से झुकाते हुए तब आप ज़रूर लगाएं। तो दोस्तों ये थे हमारे वो महत्वपूर्ण पॉइंट्स जिनका ध्यान रख के आप इस प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। अब बात करते हैं जो ब्लाउज़ आपके रेडी हो चुके हैं तो उनमें आपको इस तरह से उल्टा करके यहाँ पर मार्जिन रखना है करीबन आधा इंच, इस तरह से जो मैंने आपको बताया है, और सिलाई लगा देनी है। देखिए ये इस तरह से आप अगर गले को छोटा करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर आप कर सकते हैं सेम तरीके से, और जो शोल्डर गिरने वाली प्रॉब्लम है वो भी आप यहाँ पर ठीक कर सकते हैं। तो अंदर की तरफ आपको इस तरह से डाउन होती हुई सिलाई लगा देनी है। इससे आपकी प्रॉब्लम अगर सिला हुआ ब्लाउज़ है तो काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। दोस्तों एक और बहुत महत्वपूर्ण बात है यहाँ, वो है कमर की फिटिंग को लेकर के। ब्लाउज़ वगैरह में कमर की बहुत जो लूजिंग कभी ना रखें, लूज़ नहीं रखना है कमर को, जो नॉर्मल है वो या फिर थोड़ा सा टाइट ही रखना है, क्योंकि ब्लाउज़ वगैरह कमर से टाइट ही होते हैं। लूज़ रखेंगे तो ऊपर से ये कपड़े को छोड़ने लगती है, ऊपर की तरफ खिंचाव बन जाता है और जो शोल्डर है वो भी गिरेगा, साथ में फिटिंग भी ख़राब होगी। तो ये थी हमारी कुछ इम्पोर्टेंट बातें जिनका ध्यान रखकर आप इस तरह की छोटी-मोटी गलतियों को सुधार सकते हैं, आपकी सिलाई को परफेक्ट बना सकते हैं और एक टेलर की तरह आप काम कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको कोई भी डाउट है सिलाई से संबंधित ब्लाउज़ में, कुर्ती में, किसी भी ड्रेस में, तो कमेंट बॉक्स ओपन है आप लोगों के लिए। खूब सवाल पूछिए, सभी का जवाब देंगे। बस आप ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहें, चीज़ों को सीखते रहें।
तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Bye bye, take care.